हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? यार COMMERCE CLASS 12 में अच्छा स्कोर करना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप लोगों की स्ट्रेटजी ठीक है तो आप लोग डेफिनेटली अच्छा स्कोर कर सकते हो अपने COMMERCE CLASS 12 में, और 12th के बाद एक अच्छा ड्रीम कॉलेज भी टारगेट कर सकते हो। लेकिन आप लोगों के पास कुछ स्ट्रेटजीज का होना ज़रूरी है। इस साल हम लोग जानते हैं कि सीबीएसई ने 30% सिलेबस रिड्यूस किया है, तो एक ये भी हमारे पास एडवांटेज रहने वाला है। आज हम डिस्कस करेंगे complete plan for COMMERCE CLASS 12, important areas to score good marks, strategies for 2021 boards, important notes और important questions. So my name is Harsh Thapar, I scored more than 19 class 12 and let's start. तो यार सबसे पहले अगर मैं बात करूं कंप्लीट प्लान की COMMERCE CLASS 12 के बच्चों के लिए, तो मैंने तीन प्लेलिस्ट बना रखी है चैनल के ऊपर, बिजनेस स्टडीज की, इकोनॉमिक्स की और अकाउंट्स की। तीनों का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा, बिजनेस स्टडीज के वीडियोस का भी, इकोनॉमिक्स सेशंस का भी और अकाउंट सेशंस का भी। तीनों का प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, business studies playlist, economics playlist और ACCOUNTS PLAYLIST के नाम से, ठीक है। तीनों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अपनी रिवीजन आप लोग वहां से कर सकते हो। दूसरी चीज निकल के आती है बच्चों के माइंड में कि सर इंपॉर्टेंट एरियाज क्या हैं अच्छा स्कोर करने के लिए, हम लोग किस जगह पे ज़्यादा फोकस करें कि जो हमारा स्कोर है वो मैक्सिमाइज हो जाए, चाहे हम एक टॉपर है या हम एक एवरेज स्टूडेंट है, हम सब बराबर के ही होते हैं, ठीक है। सबके लिए ये स्ट्रेटेजी रहने वाली है, इंपॉर्टेंट एरियाज रहने वाले हैं। सबसे पहले आप लोग करा करो न्यूमेरिकल्स ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स। सबसे पहले जब भी पढ़ने बैठो मैक्रो इकोनॉमिक्स के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व किया करो, इससे कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है हमारे अंदर। फिर हम लोग करते हैं admission and retirement questions, admission के और रिटायरमेंट के क्वेश्चंस करा करो अकाउंटेंसी के लिए। फिर आप आया करो बिजनेस स्टडीज के न्यूमेरिकल्स के ऊपर। बिजनेस स्टडीज में कौन से न्यूमेरिकल्स होते हैं? कैपिटल स्ट्रक्चर के न्यूमेरिकल्स होते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट का टॉपिक है आपका ये चैप्टर, आई थिंक आप लोगों का ये इलेवन, अ, नाइन्थ चैप्टर है फाइनेंशियल मैनेजमेंट, उसमें न्यूमेरिकल्स होते हैं, ये जाके देखना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। उसके बाद हम लोग करते हैं कैश फ्लो स्टेटमेंट, ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एरिया है अच्छा स्कोर करने के लिए। और इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की फुल थ्योरी, एक ही बार में पूरी की पूरी थ्योरी कर लेना, ज़्यादा चैप्टर्स नहीं है, 10 के करीब चैप्टर हैं, उसमें से भी काफ़ी सारी चीज़ें कट चुकी हैं। और बिजनेस स्टडीज़ की ट्रिक्स से याद करोगे तो बिजनेस स्टडीज़ आप लोगों को पूरी अच्छे से याद हो जाएगी। बिजनेस स्टडीज़ की ट्रिक्स का प्लेलिस्ट का लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा, BUSINESS STUDIES TRICKS PLAYLIST के नाम से, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग अब स्ट्रेटजीज क्या रहने वाली है 2021 बोर्ड एग्जाम्स के लिए कि पहले आप लोगों को न्यूमेरिकल पोर्शन कवर करना है, चाहे वो बिजनेस स्टडीज है, चाहे वो इकोनॉमिक्स है, चाहे वो अकाउंट्स है, पहले न्यूमेरिकल पोर्शन करना जरूरी है। दूसरी चीज याद रखो, लर्न एंड राइट फंडा इस साल आप लोगों को यूज करना है। जो भी चीज याद कर रहे हो एक रजिस्टर मेंटेन करो, उसमें लिख लिख के याद करो। जो भी चीज याद करिए लिखो, जो भी नया कंसेप्ट पढ़ा है उसको लिखो कि मैंने अकाउंट्स के ये रेशियोज याद किए हैं, मैं लिखूंगा इन्हें। तो लर्न एंड राइट फंडा हमेशा से काम आया ही है, बहुत पहले से ही काम आता आ रहा है लर्न एंड राइट वाला फंडा थ्योरी के अंदर, ठीक है।
Do at least 500 case studies. अब मैं बात करता हूँ BUSINESS STUDIES की। बच्चे मेरे से पूछते हैं कि सर BUSINESS STUDIES में कितनी केस स्टडीज करके जानी चाहिए, तो भाई 500 केस स्टडीज करनी होती है BUSINESS STUDIES में। अब चाहे आप इसको एक महीने में करो या 10 दिन में करो, वो आप पे डिपेंडेंट रहता है, लेकिन आपको 500 केस स्टडीज करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। सैंपल पेपर जितने ज़्यादा सॉल्व करोगे उतना अच्छा है, क्योंकि सैंपल पेपर से आपको पता लगता है कि सीबीएसई में किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, और IMPORTANT QUESTIONS पे ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। IMPORTANT QUESTIONS मैं आप लोगों को बताऊंगा, लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, BUSINESS STUDIES के IMPORTANT QUESTIONS का भी, ECONOMICS के IMPORTANT QUESTIONS का भी और ACCOUNTS के IMPORTANT QUESTIONS का भी। तो ये स्ट्रेटजी हम लोगों को फॉलो करनी है फॉर 2021 बोर्ड एग्जाम्स। न्यूमेरिकल पोर्शन से स्टार्ट करना है, लर्न एंड राइट फंडा यूज करना है, 500 केस स्टडी सॉल्व करनी है बीएसटी में, सैंपल पेपर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और IMPORTANT QUESTIONS को पहले सॉल्व करना इंपॉर्टेंट रहता है। IMPORTANT NOTES की अगर मैं बात करूं, बच्चे मेरे से पूछे थे सर नोट्स के बारे में बता दो, तो मेरे पास BUSINESS STUDIES के शॉर्ट नोट्स हैं, चैप्टर वाइज हैं वो, फर्स्ट चैप्टर से लेके ट्वेल्थ चैप्टर तक के BUSINESS STUDIES के नोट्स हैं, बहुत ही ज्यादा यूजफुल नोट्स हैं। एक ही बार पढ़ लोगे तो पूरी की पूरी BUSINESS STUDIES एक ही बार याद हो जाएगी। और आप लोगों के पास जब नोट्स होते हैं तो आप लोग केस स्टडीज वाले क्वेश्चंस को भी इजीली सॉल्व कर सकते हो। एक बार ये नोट्स लेके पढ़ोगे ना तो आप लोगों की एक्यूरेसी, आप लोगों का कॉन्फिडेंस BUSINESS STUDIES में बहुत ज्यादा बिल्डअप हो जाएगा। और मेरे पास फुल मैक्रो इकोनॉमिक्स के भी शॉर्ट नोट्स पड़े हैं, एक बार इन नोट्स में से पढ़ लोगे ना दोनों में से, तो आप लोगों का स्कोर वैसे ही डेफिनेटली मैक्सिमाइज हो जाएगा। लेकिन ये नोट्स प्रीमियम है तो थोड़े से इनकी चार्जेस है two ninety nine rupees, rupees two ninety nine only, दो सौ निन्यानवे रुपये में मैं आपको BUSINESS STUDIES के भी फुल नोट्स दे रहा हूँ और मैक्रो इकोनॉमिक्स के भी फुल नोट्स दे रहा हूँ, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ तो यार कुछ भी नहीं होते, हम लोग पिज़्ज़ा बर्गर में इतने पैसे खर्च कर देते हैं, घूमने जाते कहीं भी इतने पैसे खर्च कर देते हैं, हम लोग अपनी पढ़ाई के ऊपर क्या टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ नहीं खर्च सकते? जो BUSINESS STUDIES के हमारे फुल रिवीजन नोट्स हैं, फुल चैप्टर वाइज नोट्स हैं, शॉर्ट नोट्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स के शॉर्ट नोट्स हैं, हम लोग अपनी पढ़ाई के ऊपर टू नाइन्टी नाइन नहीं खर्च कर सकते, तो मैं नहीं जानता कि हम लोग कहाँ पे पैसे खर्च करे जाएं। बाद में हम लोग बहुत बहुत पैसे खर्च कर देते हैं अगर हमारे मार्क्स कम आते हैं, लेकिन पहले हम लोग टू नाइन्टी नाइन नहीं खर्च कर सकते। तो एक नॉमिनल अमाउंट रखा हुआ है BUSINESS STUDIES के शॉर्ट नोट्स चैप्टर वाइज और फुल मैक्रो इकोनॉमिक्स के नोट्स भी हैं इसमें, चैप्टर वाइज है वो भी, ठीक है। तो ये इसकी क्या प्राइस है, टू नाइन्टी नाइन ओनली है। जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं, ये प्रीमियम नोट्स खरीदना चाहते हैं तो मुझे यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे कनेक्ट कर सकते हैं मेरे साथ, double eight double zero seven nine seven double three one, ये मेरा व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट है, ठीक है। IMPORTANT QUESTIONS की बात करूँ तो मैंने तीनों के IMPORTANT QUESTIONS बना दिए हैं, ECONOMICS के भी, BUSINESS STUDIES के भी और ACCOUNTS के भी, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था अभी, तीनों के IMPORTANT QUESTIONS बना दिए हैं। तीनों वीडियोस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाके देखना, IMPORTANT QUESTIONS को पेन डाउन कर लेना और अपने एग्जाम्स के लिए अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। जो भी बच्चे नोट्स लेना चाहते हैं मेरे साथ व्हाट्सएप पे कनेक्ट कर लेना। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि लेटेस्ट वीडियोस और अपडेट्स आप लोगों को सबसे पहले मिलती रहें। Thank you.